Hello students, आप सभी का स्वागत है तो आज जो भी examination Sanskrit के हुई है तो इस question paper के हम पूरे answer की को देखेंगे अगर आपका इस question से different question आया होगा तो description पे मेरा email ID होगा आप question paper भेज़ दे, मैं उसके answers को आप लोग को करके दे दूँगा ठीक है, चलिए इसके पूरे answers को देखते है देखो यहाँ पे यह जो question number one है तो इसका जो answer होगा यह वला होगा ठीक है, तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है second का answer जना होगा और third का answer क्रिडावी होगा ठीक है, इसका answer यहाँ पे दिया हुआ है तो यह हो गया, question number one का answer अब देखो यहाँ पे जो 2 का answer है यह हमें पूर्ण वाक्य में लिखना था तो यहाँ पे मैंने tick कर दिया है आप इसमें से यहाँ से यहाँ तक में one का answer को लिख सकते थे second का answer को आप यहाँ से लिख सकते थे इसको अपने language में लिखना था बाकि अगर आपने पूरा भी लिखा हुआ होगा तो ऐसा नहीं कि आपके marks काटे जाएंगे ठीक है maybe कि अगर 2 marks का है तो 1 and half तो आई जाएगा और teacher पर depend करता है आपको full marks भी दे सकता है ठीक है तो यहां से 3rd वाला का answer आप लिख सकते थे तो यह हो गया अब इस वाले question में हमें एक सिर्षक लिखना था तो इसका जो सिर्षक था वो जो first volume हमने यहां पे देखा था ठीक है यह वाला चल भासी यंत्रम और प्रभावा हम लिख देंगे इस तरह से चल भासी यंत्रम प्रभावा यह सिर्षक हो जाएगा इस वाले question का इसके बाद next वे यहां question था इसका जो answer है वो one number में चापी होगा second number में भावती और third का सरलतया बाकी यह वाला मैंने नहीं किया हुआ है अगर आपने किया हुआ होगा तो इसका answer को यह वाला five का होगा यहां three होगा यहां two यहां पे one फिर four ten six seven, eight और nine इस तरह से हो जाएगा ठीक है आप यहां पे feel कर ले जहां पे जो भी number suitable होगा इस वाले question को मैंने नहीं किया हुआ है क्योंकि इसमें सबका answer different होगा आप अपने तरीके से इसके answers को संस्कृत में लिख सकते थे ठीक है यहां पे देख लेते हैं संस्कृत भासाम में इसको अनुवाद करना था लिपिक अपना कार्य करता है तो answer क्या हो जाएगा लिपिक स्वकार्यम करोती ठीक है second question था दो क्रिशानों ने खेद जोता था तो इसका answer हो जाएगा दो क्रिशको छेतरा छणम अकरूताम third question था कि मैं आलश्य का त्याग करूंगा तो इसका answer हो जाएगा अहम आलश्यम त्यागम करिश्यामी अगर आपका answer different होगा तो आप comment जरूर करें ओके देखो phone में लिखा हो है तुम सब मिलकर गीत बोलो तो answer हो जाएगा यूवम मिलित्वा गीतम गायती five में है हमें रोज व्यायाम करना चाहिए व्यायाम प्रती दिने व्यायाम कुरियाम ठीक है six number में है सफलता परिश्राम का परिणाम है सफलता परिश्रामस्य परिणामं अस्ती ठीक है सफलता परिश्रामस्य परिणाम अस्ती seven number में है कल मोहन कहां था इसका answer होगा सुवा कल का सुवा सुवा मोहनं कुत्रस्ती ये हो गया answer चलिए इस वाले question का देखते हैं तो इसका जो answer होगा one का ये भारवेद नया होगा second का अरच्छी होगा ठीक है थर्ड वाला मैंने नहीं किया है अगर आपने किया होगा तो answer आप लोग बताए और बाकी ये जो पूर्ण वाकियों में लिखा होगा था तो इसको मैंने यहाँ पे tick नहीं किया होगा है तो इसको बस मैंने यहाँ पे छोड़ा हुआ है चलिए आगे देखते हैं six number का तो six number में इसका जो answer है वो ये जो first वाला है इसमें से होगा ठीक है बाकी दो question को मैंने यहाँ पे नहीं किया हुआ है इसका answer मिल जाएगा तो मुझे exactly अगर answer पता चल जाएगा तो मैं description पे दे दूँगा बाकी अभी मुझे exactly पता नहीं चला था इस वज़े से मैं आप लोग को ये नहीं करवा रहा हूँ ठीक है ओके चलिए seven number यहाँ पे देखते हैं तो seven का one का answer one issue होगा second का one रह होगा और third का नदी होगा बाकी इसका अगर हम पूर्ण वाके का बात करें तो one number का जो answer है वो यहाँ से आप लिख सकते थे लेकिन अपने language में लिखना है same to same नहीं चापना है अगर आप same to same चापते हो तो आपको maybe की full number ना मिले one and half मिलेगा two में और अगर ऐसा हो सकता है कि depend करता है teacher के उपर अगर teacher अच्छा है तो आपको full number भी मिल सकता है second का जो answer है second वाला का जो answer है वो यहाँ से आप लिख सकते थे और जो third का answer है वो यहाँ से था ठीक है यहाँ से थर्ड वाला का तो यह हो गया चलिए next eight number तो इसमें first number में यहाँ फील होता आत्मना second number में फील होगा सुखानी third number में फील होगा परिव्या और fourth number में फील हो जाएगा कदापी ओके चलिए इस वाले question को देखते हैं इसमें थोड़ा सा मुझे doubt है तो अगर आपने different answer किया होगा तो आप हमें comment करके जरूर बता है first वाला में मानुवा नाम होगा second वाला में आलश्यम होना चाहिए third वाले मं बंधू और fourth वाला में मानुवा अगर इससे different अगर आपका answer आता है तो आप comment जरूर करे जो भी अगर सही answer होता है तो मैं वो comment में कर दूँगा अगर इसमें से कोई भी answer अगर wrong वा होगा तो मैं answers में जो भी description है description पर में सही answers को आप लोग को दे दूँगा और जो 9 का answer है वो हैं पर आप arrange देख सकते हो किस तरह से arrange हो है सबसे पहले ये वाला होगा second में ये third में ये फिर fourth में ये वाला होगा five में ये six में ये वाला seven में ये वाला और eight में ये वाला ये बिल्कुल आपका सही है इसमें आपका अगर आपने ऐसा किया होगा है तो आपका एक भी marks नहीं कटेगा ओके ये एकदम 100% correct है इसमें कोई problem नहीं है तो ये सारे question थे अगर और भी कोई question होगा ताप comment जरूर करें और दूसरा question paper अगर आपके examination में आया हुआँगा तो आप नीचे मेरा जो email ID है उसमें question paper PDF आप send कर दें मैं answer upload करवा दूँगा